जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology में। दोस्तों कल आपका एग्ज़ाम है, कल तेईस मार्च है और कल आपका एम वन आर फाइव का एग्ज़ाम होगा। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आप परेशान मत होइए, कल आपका एग्ज़ाम नहीं है, आपके एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुके थे। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, किसी भी स्टेट से, तो कल आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश के अगर आप हैं, उत्तर प्रदेश से आपने फॉर्म फिल किया है तो आपका एग्ज़ाम जब भी होगा दोस्तों मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। लेकिन आप इस वीडियो को देख सकते हैं, आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका भी एग्ज़ाम जल्द ही होने वाला है। मार्च में तो आपका एग्ज़ाम दोस्तों नहीं होगा, लेकिन अप्रैल में होने के चांस हैं, ठीक है। तो आप इस वीडियो को देखिए और वीडियो के लास्ट में आपको अपना स्कोर बताना है कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। और कल जो भी बच्चा एग्ज़ाम देने जाएगा उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। क्वेश्चन याद करके आना और बताना कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, ताकि और भी बच्चों को इससे हेल्प मिल सके, ठीक है भाई। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है और उसका सीधे डायरेक्ट आंसर लिखा है। मैंने यहाँ पे क्वेश्चन हिंदी में, इंग्लिश में नहीं लिखा है क्योंकि दोस्तों समय बहुत कम है। क्वेश्चन हिंदी में लिखने में, इंग्लिश में लिखने में, फिर उसके चार ऑप्शन लिखने में बहुत समय लगता है। तो मैंने समय इतना नहीं है दोस्तों आपके पास भी, तो क्वेश्चन के बाद सीधा मैं आपको आंसर बताऊंगा, ठीक है। सीधा आपको आंसर बताऊंगा, पचास क्वेश्चन करेंगे, दस मिनट में ये हो जाएंगे, ठीक है भाई। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, वाईफाई की फुल फॉर्म क्या है? कई बार रिपीट हुई है O level एग्जाम में। वाईफाई की फुल फॉर्म है वायरलेस फाइडेलिटी, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर दो, सबसे तेज मेमोरी जो एक्सेस करती है, जो मेमोरी सबसे तेज एक्सेस करती है उसको क्या बोलते हैं भाई? कैश मेमोरी उसको बोलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन, लाइट पेन क्या है? इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस से ये क्वेश्चन है। तो लाइट पेन आपका क्या है भाई? एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। क्या है? एक इनपुट डिवाइस। क्वेश्चन नंबर फोर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर, क्लिपबोर्ड क्या है? क्लिपबोर्ड क्या है? ऐसे क्वेश्चन को देख के स्टूडेंट घबरा जाते हैं, ठीक है। तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों। कॉपी या कट किए हुए कैरेक्टर यहाँ पर सेव होते हैं, जो आपने कॉपी या कट किए हुए कैरेक्टर है वो यहाँ पर सेव होते हैं, उसको क्लिपबोर्ड बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, पहला सर्च इंजन क्या है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। पहला सर्च इंजन कौन सा है? ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा आर्ची, ठीक है। पहला सर्च इंजन पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा Archie. Question number six, M S Word में हाइपरलिंक के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? क्वेश्चन मैंने यहाँ पे दोस्तों इंग्लिश में लिखा है, ठीक है, तो आप समझ सकते हैं एम एस वर्ड में हाइपरलिंक की शॉर्टकट की आपको बतानी है, तो कंट्रोल के इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई, कंट्रोल के इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, full form of CAD, CAD की फुल फॉर्म क्या है? Computer aided research and development इसकी फुल फॉर्म होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, फाइल को परमानेंट डिलीट आपको करना है तो आप किस शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे बताइए।
फाइल को आप परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं तो आप किस शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे, ये आपसे पूछा है। तो शिफ्ट के साथ में डिलीट का आप यूज़ करेंगे, ठीक है भाई, शिफ्ट के साथ में आप डिलीट का यूज़ करेंगे तो आपकी फ़ाइल परमानेंट डिलीट हो जाएगी। अगर आप डायरेक्ट डिलीट करते हैं दोस्तों तो आप सभी जानते हो ट्रेस बॉक्स में चली जाती है, आप उसको दोबारा रिस्टोर कर सकते हैं। लेकिन शिफ्ट के साथ में अगर आप डिलीट दबाते हैं तो आप उसको दोबारा रिस्टोर नहीं कर सकते, दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते। Question number 9, full form of IP, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आईपी की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है भाई, क्या है? Internet protocol. Question number 10, double E P ROM का पूर्ण रूप क्या है? इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, नहीं यहाँ पे दोस्तों इलेक्ट्रिकली हो जाएगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली लिखा है, ये गलत है। Electrically erasable programmable read only memory, ठीक है भाई, क्या हो जाएगा? रीड ओनली मेमोरी। रोम का मतलब होता है, ये आप सभी जानते हैं। ई पी रोम का डबल ई पी का मतलब क्या है? इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल, ठीक है, ये हो जाएगा, इसको सही कर लेना। क्वेश्चन नंबर 11, full form of R D S, remote desktop service, ठीक है, remote desktop service, question number 11। Question number 12, computer में पेन का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर में पेन की फुल फॉर्म क्या होती है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा है। पर्सनल एरिया नेटवर्क, ठीक है, पर्सनल एरिया नेटवर्क इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13, उमंग ऐप में एन का क्या मतलब है? इस तरह से पूछता है उमंग में, उमंग में एन का क्या मतलब है, ए का क्या मतलब है। अगर आपको उमंग की पूरी फुल फॉर्म याद है तो कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों, तभी आप इसका आंसर भी कर सकते हैं। तो उमंग ऐप में एन का मतलब होता है भाई न्यू एज, ठीक है, न्यू एज। और उमंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है फुल फॉर्म इसकी, और इससे एक लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है। सफारी क्या है? क्वेश्चन नंबर 14, सफारी क्या है भाई? तो सफारी एक सर्च इंजन है, ट्रू या फॉल्स में आपसे पूछा है, बताओ क्या सफारी एक सर्च इंजन है, ट्रू या फॉल्स? बताइए दोस्तों, क्या सफारी एक सर्च इंजन है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों फॉल्स, ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा भाई? फॉल्स हो जाएगा। सफारी एक वेब ब्राउजर है, ठीक है। सफारी क्या है? एक ग्राफिकल वेब ब्राउजर है जिसको एप्पल के द्वारा डेवलप किया गया था, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15, what is P to P? P to P का मतलब क्या है? पीयर टू पीयर, ठीक है, पीयर टू पीयर इसका मतलब होता है। Which is first graphic web browser, पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है, ये आपसे पूछा है। तो मोज़ैक इसका आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, सोलहवां क्वेश्चन रिपीटेड है, मोज़ैक इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, सीपीयू में सीपीयू की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एएलयू की भी, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू की फुल फॉर्म होती है और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एएलयू की फुल फॉर्म होती है, ठीक है। तो सीपीयू में एएलयू की, एएलयू अंकगणित, ये भाई अंकगणित है और तार्किक संचालन का काम करता है। क्वेश्चन भाई यार इंग्लिश में हिंदी में आप ये समझेंगे ना, तो क्वेश्चन हिंदी में है ना इंग्लिश में। देखिए आप चैट भी इसी तरीके से करते हैं व्हाट्सअप वगैरह पे, तो आप समझ सकते हैं भाई काफ़ी कम समय था यार, इसलिए ऐसे ही टाइप किया, आप इसको मैनेज कर सकते हैं। इसका आंसर हो जाएगा ट्रू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18, Bada is a mobile operating system, क्या बाड़ा एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, ट्रू या फॉल्स? तो इसका आंसर हो जाएगा भाई ट्रू, ठीक है।
वेब पेज किस फॉर्मेट में सेव होता है? क्वेश्चन नंबर 19, वेब पेज जो होता है वो किस फॉर्मेट में सेव होता है, ये आपसे पूछा है। तो डॉट एच टी एम या डॉट एच टी एम एल दोनों फॉर्मेट में सेव हो सकता है, ठीक है, दोनों में हो जाता है। अगर आपको ऑप्शन में डॉट एच टी एम मिले या डॉट एच टी एम एल और बोथ मिले तो दोनों इसका आंसर आप कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, full form of A S C double I, very important question है भाई। क्वेश्चन नंबर 20 वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बार भी आने के पूरे पूरे चांस है इसकी full form. American standard code for information interchange, जो एमसीक्यू की 10 एमसीक्यू की हमारी 8 क्लास हुई है, उसमें आप देख सकते हैं हर वीडियो में ये क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर 21, full form of IBM, international business machine इसकी फुल फॉर्म होती है आईबीएम की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21, full form of HTTP, very important question है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23, एप्पल कंपनी का फर्स्ट नेटवर्क सर्वर कौन सा है? तो सीनियर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, shortcut key for open new tab in browser, browser में आपको न्यू टैब ओपन करना है तो क्या यूज़ करेंगे? कंट्रोल टी का हम यूज़ करेंगे। क्वेश्चन नंबर 25, full form of S M T P, simple mail transfer protocol, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। Full form S M T P, H T T P, H T M L, इनको आप याद कर लेना, कॉमन सी है, आ सकती है एक। एस एम टी पी किसके लिए यूज़ होता है? तो ट्रांसफ़र, यानी आप देख सकते हैं मेल ट्रांसफ़र के लिए यूज़ होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका आंसर मेल ट्रांसफ़र के लिए यूज़ होता है। क्वेश्चन नंबर 27, फाउंडर ऑफ जीमेल, जीमेल के फाउंडर कौन है? पॉल बुचित इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, अगर पूछे जीमेल के, ठीक है, ईमेल के नहीं है, ईमेल के अलग है, अभी बताऊंगा आपको आगे। फुल फॉर्म ऑफ यहाँ पे भाई हो जाएगा पीएनजी, ठीक है, यहाँ पे आंसर क्वेश्चन लिखा नहीं है, पीएनजी हो जाएगा, पीएनजी, पीएनजी की फुल फॉर्म क्या है? पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29, second name of junk mail, junk name का दूसरा नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्पैम। यहाँ पे आपसे पूछा है दोस्तों जंक मेल का दूसरा नाम क्या है, तो भाई इसको हम स्पैम के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 30, full form of OCR, optical character recognition, या पूछे ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर भी अगर ऑप्शन में मिले तो सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31, full form of S A double S, software as a service, इसकी फुल फॉर्म होती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट वैसे नहीं है लेकिन आप इसको याद कर सकते हैं, आ सकता है। फाउंडर ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट के फाउंडर कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा भाई अरपा। इसकी फुल फॉर्म आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है क्या होती है। क्वेश्चन नंबर 33, फुल फॉर्म ऑफ भीम, भाई फुल फॉर्म ज़्यादा इसलिए मैं बता रहा हूँ, 4 से 5 फुल फॉर्म आएंगी, ठीक है, तो ध्यान से देख लेना। Bharat interface for money, Bhim की फुल फॉर्म होती है। क्वेश्चन नंबर 34, एआई किस जनरेशन में यूज़ हुआ था? एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस जनरेशन में, किस पीढ़ी में यूज़ हुआ था, ये आपसे पूछा है। तो फिफ्थ पीढ़ी में, पांचवी पीढ़ी में, पांचवी जनरेशन में इसका यूज़ हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35, फाउंडर ऑफ ईमेल, ईमेल और जीमेल के अलग अलग हैं, तो ईमेल के पूछे तो रे टॉमलिंसन और जीमेल के पूछे तो पॉल बुचित आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 36 बताइए, लैन की फुल फॉर्म क्या होती है? मैन की और वैन की, तीनों इंपॉर्टेंट है, लैन मैन वैन, इनके बारे में लॉन्ग क्वेश्चन आता है 5 नंबर का, उसको भी आप याद कर लेना, वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ।
लोकल एरिया नेटवर्क इसका आंसर हो जाएगा। मैन पूछे मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वैन पूछे वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। Full form of E D S electronic data system इसका आंसर हो जाएगा। लाइनक्स क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। और यूनिक्स, यूनिक्स क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है, लेकिन ये क्या है? पैड है, फ्री नहीं है। लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये फ्री है, फ्री ओपन सोर्स है, इसको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। Full form of A L U arithmetic logic unit, यहाँ पे अस्थ हो गया, ये गलत है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट इसकी फुल फॉर्म होती है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, shortcut key for justify, justify करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ करते हैं? तो कंट्रोल जे का आप यूज़ करते हैं। कंट्रोल क्वेश्चन नंबर बयालीस, T C P I P transmission control protocol internet protocol, इसमें पांच लेयर होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर पूछे टी सी पी I P में कितनी लेयर होती है तो पांच लेयर, वो सॉरी चार लेयर होती हैं, लेकिन जो एग्जाम दो हज़ार इक्कीस में होता सितंबर में, उसमें चार ऑप्शन में नहीं था, पांच ऑप्शन में था। अगर चार नहीं हो तो पांच ऑप्शन पे आप टिक कर सकते हैं, अगर पाँच नहीं है चार है तो आपको आंसर अपना चार ही चूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा भी है चार पाँच इसीलिए है, अगर चार नहीं है तो पाँच करना, पाँच नहीं है तो चार करना, ठीक है भाई। दोनों नहीं देगा उसमें ऑप्शन में दोनों नहीं देगा, ये गारंटी है। ओ एस आई मॉडल की कितनी लेयर होती हैं? सात लेयर होती है, सातों को मैंने आपको बताया था किस ट्रिक से याद करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चवालीस, इंटरनेट किस टोपोलॉजी का यूज़ करता है? इंटरनेट जो होता है किस टोपोलॉजी का यूज़ करता है? मेश टोपोलॉजी का यूज़ करता है। टोपोलॉजी से भी एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, पाँच नंबर में। Full form of MAC, media access control इसकी फुल फॉर्म होती है, ठीक है। मैक की फुल फॉर्म क्या होती है भाई? Media access control. और ये कितने बिट का होता है? क्वेश्चन नंबर छियालीस पे लिखा है मैक कितने बिट का होता है? अड़तालीस बिट का ये होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, शॉर्टकट की फॉर हाइपरलिंक, ये भी पीछे भी आया था, कंट्रोल के इसकी ये शॉर्टकट की होती है। सबसे तेज मेमोरी काम करती है, बताओ सबसे तेज मेमोरी कौन सी काम करती है? रजिस्टर मेमोरी, इसका आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनचास और पचास इंपॉर्टेंट है, very very important. I P V four का एड्रेस क्या होता है? बत्तीस बिट। क्या होता है? बत्तीस बिट। और आई पी वी सिक्स का एक सौ अट्ठाईस बिट, एक आएगा इनमें से सौ परसेंट, ठीक है, एक आएगा भाई। और internet protocol version four, internet protocol version six इनकी फुल फॉर्म होती है, कन्फ्यूजन में मत रहना, ठीक है। तो पचास हो गए, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि आपको कितने आंसर आपके सही हुए हैं, ठीक है, आप कितने का आंसर अपनी तरफ से जानते थे, ठीक है भाई। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, काफ़ी मेहनत इन चीज़ों में लगती है। और अगर आपका कल एग्ज़ाम है तो अच्छे से पढ़िए, जो आपने पढ़ा उसको रिवीजन कीजिए, आपका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा, डरने की कोई भी बात नहीं है, ठीक है। तो जो भी आपने पढ़ा उसका रिवीजन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।